इस वीडियो में हम लोग ब्लिस्टर beetle dermatitis के बारे में बात करेंगे। ब्लिस्टर beetle dermatitis जो है उसी का दूसरा नाम होता है paederus dermatitis. तो यह जो प्रॉब्लम है ये एक बहुत ही सिंपल प्रॉब्लम है और बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है। तो ये प्रॉब्लम एक बीटल होता है, मतलब एक तरह का सीजनल कीड़ा बोल सकते हैं, जो कि गर्मी और बरसात के समय में ज़्यादा देखने को मिलता है। तो ये जो कीड़ा होता है ये पीडरस फैमिली का कीड़ा होता है और इसमें जो है इस कीड़े की वैरायटी में बहुत ही ज़्यादा वैरायटी है। इस मतलब इसके कीड़े की वैरायटी में छः सौ साढ़े छः सौ स्पीसीज से भी ऊपर इस इस ग्रुप के कीड़े देखने को वैज्ञानिकों को पता चल चुके हैं। मतलब काफ़ी ज़्यादा मात्रा में इस तरह के कीड़े, बरसाती कीड़े देखने को मिल जाते हैं। तो ये जो कीड़े होते हैं बरसात के समय इनकी संख्या बढ़ जाती है और ह्यूमन जो इंसान है उनके घर के आसपास इन कीड़ों को देखने को मिल सकता है। इसके पीछे एक कारण ये होता है कि ये लाइट, रोशनी देख करके रोशनी की तरफ आकर्षित होते हैं और रोशनी के आसपास जा कर के मंडराते हैं, घूमते हैं। तो इसीलिए ये ह्यूमन के मतलब मनुष्यों के कांटेक्ट में आसानी से आ जाते हैं। और ये जो कीड़े होते हैं इनके पेट में, इनका जो सिलोम जिसको मेडिकल टर्म में बोला जाता है, इनके पेट में कुछ एसिड जैसा मटेरियल, मतलब थोड़ा स्किन को जलाने वाला मटेरियल इनके पेट में, इनके सरफेस पे पाया जाता है। तो ये जब भी बॉडी के कांटेक्ट में आते हैं तो स्किन को जैसे एसिड डैमेज करता है उसी तरह से ये एसिड को, ये ये स्किन को डैमेज कर सकते हैं। तो जैसे कीड़ा जो है किसी भी तरह से जैसे मसल गया आपके स्किन पे तो उसका पानी आपके स्किन से लग गया, जो एसिड, जो खतरनाक मटेरियल था उसके पेट में, तो वो आपके शरीर पर लाल रंग का रैश पैदा कर देता है। तो शुरू में रेड कलर का रैश होगा और उसमें जलन होगा, तो आपके आपको ऐसा लगेगा कि कुछ लग उग गया होगा, तो उसकी वजह से वहाँ की स्किन थोड़ी लाल हो गई है और जलन हो रही है। और वो वो जो एरिया है वो तेज़ी से प्रोग्रेस करेगा, अगले 24 से 48 घंटे में उसमें लाल लाल दाने बन बन जाएंगे, झलके वाले दाने भी बन जाएंगे और कभी-कभी मवाद वाले दाने भी, पस्ट्यूल्स भी बन जाते हैं, मवाद पड़े हुए दाने भी बन जाते हैं। और वो और तेज़ी से प्रोग्रेस करेगा जिसमें ब्लैक भी पड़ सकता है वो एरिया, मतलब ऐसा लगेगा कि वहाँ की स्किन एकदम जल गई है, तो उसको नेक्रोटिक एरियाज बोला जाता है मेडिकल टर्म में। तो इस तरह से ये लीजन प्रोग्रेस करता है। तो जैसे लाइन की तरह से हो सकता है, जैसे कीड़ा का पानी यहाँ से यहाँ तक लगा लाइन की तरह, तो लाइन की तरह बन गया। और कभी-कभी ज्वाइंट्स पर, जैसे पानी उसका यहाँ पर लगा तो आपने ज्वाइंट फोल्ड किया तो उसी पानी यहाँ पर भी लग गया। गर्दन पे है, गर्दन आपने फोल्ड करवट बदला, फोल्ड हुआ तो उसका टच करता हुआ पानी यहाँ पर लग गया, तो उसको किसिंग लेजन बोला जाता है। जैसे किसिंग लेजन मतलब कि दो लीजन आपस में किस कर रहे हैं, यहाँ का लीजन और आपस में जैसे ही फोल्ड हुआ तो किसिंग लीजन, तो बहुत टिपिकल मॉर्फोलॉजी, मतलब बहुत कैरेक्टरिस्टिक है कि आसानी से देख करके पहचान में आ जाने वाला प्रॉब्लम। और जैसे जैसे समय बीतता जाता है जलन, दर्द ये सब बढ़ सकता है और पस पड़ने की वजह से परेशानी आदमी की और बढ़ सकती है, खुजली भी हो सकता है, दर्द भी हो सकता है उसमें। तो ये एक इसका टिपिकल कैरेक्टर होता है। तो इसमें क्या करना है आपको, यदि इस तरह का कुछ भी लक्षण गर्मी के समय में देखने को मिले तो सबसे पहले ऐसा करना है कि उसको साबुन पानी से तुरंत जाके धो दें। तो उससे क्या होगा कि जितना अतिरिक्त फ्लूइड है, जो अतिरिक्त पानी जो कीड़े का लगा था वो वॉश हो जाएगा, तो डैमेज जो होगा वो कम होगा। इसी तरह से पोविडोन आयोडीन बीटाडीन सोल्यूशन भी लगा सकते हैं, उससे भी जो, जो अम्ल है, जो एसिड है, जो कीड़े से निकला है हानिकारक तत्व, वो न्यूट्रलाइज हो सकता है। और आपको तुरंत अपने डॉक्टर से मिल लेना है। तो इसमें जो डॉक्टर आपका क्या करेगा, आपको कुछ एंटीबायोटिक्स दे सकता है खाने वाली, ओरल स्टीरॉयड गोलियां दे सकता है। ओरल स्टीरॉयड गोली से बिल्कुल भी डरना नहीं है, इसमें बहुत थोड़े समय के लिए दी जाती है, तीन दिन पाँच दिन ऐसे, या फिर ओरल स्टीरॉयड एंटीबायोटिक कॉम्बिनेशन का क्रीम दे सकता है। तो इससे बहुत तेज़ी से राहत मिलता है। कभी-कभी पैच छोटा होता है तो उसमें सिंपल साफ सफाई रखा जाए तो उसी से भी ये पैचेस ख़त्म हो जाते हैं, ये प्रॉब्लम ख़त्म हो जाती है बिना किसी दवाई का। लेकिन यदि दवाई ले ली जाए तो आपकी प्रॉब्लम जल्दी सॉल्व होगी, और बड़ा पैच होगा तो उस सब कंडीशन में तो आपको दवाई ज़्यादा लेनी, दवाई लेनी ज़रूरी ही पड़ेगी यदि बड़ा पैच है, क्योंकि आप घाव भरने में खुद से टाइम लग सकता है और पस पड़ा रहेगा तो और ज़्यादा टाइम लग सकता है। तो ऐसे तो एकदम ही सिंपल साधारण सी बीमारी है, लेकिन इसकी जानकारी होने पर जल्दी ठीक हो सकते हैं और इस प्रॉब्लम के होने से बच सकते हैं। तो नेक्स्ट प्रश्न ये उठता है कि कैसे इससे बचा जाए, मतलब हो ही ना ये बीमारी। तो एक तो आप इन कीड़ों की पहचान कर सकते हैं, तो बहुत ही पेक्यूलियर, मतलब बहुत स्पेसिफिक टिपिकल, एक बार इस कीड़े को देख लेंगे जो मैं फोटो में अब दिखा रहा हूँ, तो फिर उसको भूल पाना मुश्किल है, बहुत बहुत अलग सा कीड़ा है ये। तो एक बार देख लेंगे तो आपके मन में बैठ जाएगा, ऐसा कोई कीड़ा दिखे आपको अपने आसपास तो उससे थोड़ा दूर हो जाए। आपके शरीर पर बैठा हुआ हो तो तुरंत उसको वहाँ से हटा दें और ध्यान से हटाएं कि उसका पेट जो है वो फटे ना। पेट में ही ज़्यादा पानी होता है, जो डैमेज करने वाला मटेरियल है वो पेट में होता है, तो उसको बचा के हटा लें। दूसरी चीज़, बरसात के समय में मॉस्क्यूटो नेट्स का इस्तेमाल ज़रूर करें, मच्छरदानी का प्रयोग ज़रूर करें, क्योंकि रात में तो आप पहरेदारी कर नहीं पाएंगे इन कीड़ों से बचने के लिए। तो ऐसे में आपको मच्छरदानी इस्तेमाल करने से आप निश्चिंत होकर सो सकेंगे। दूसरी चीज़, कम से कम रोशनी का प्रयोग करें। जहाँ पर ज़रूरी है कि जहाँ पर रोशनी का यूज़ की ज़रूरत नहीं है वहाँ पर बरसात के सीज़न में रोशनी बंद कर दें। शीशे, खिड़की या जो भी जो दरवाजे हैं उनको बंद करके रखें, जिससे कि ये कीड़े कम से कम आपके घर में या आपके आसपास आ सकें। तो ये एक इम्पॉर्टेंट मेजर है जिससे बच सकते हैं। फुल स्लीव के कपड़े पहन सकते हैं, हाथ पैर को ढक सकते हैं, तो ऐसे इससे बच सकते हैं। और सबसे ज़रूरी कि इसकी एक बार पहचान कर ली जाए तो उसे अलर्ट हो जाए। अब ये कीड़ा सब कुछ करने के बाद भी आप इसका पानी लग गया तो कोई घबराने वाली बात नहीं है, उसको तुरंत जा कर के साबुन पानी से धो दें। घर में कोई एंटीबायोटिक क्रीम पड़ा हो, चाहे बीटाडीन पड़ा हो तो उसको लगा लें। एंटीबायोटिक और एंटी स्टीरॉयड क्रीम के कॉम्बिनेशन क्रीम जो होते हैं उनको लगा लें और उसी दिन या फिर नेक्स्ट डे भी आप अपने डॉक्टर से मिल करके इलाज ले लेंगे। वो आपको कुछ एंटी एलर्जिक दवाई, कुछ एंटीबायोटिक या फिर दो चार दिन के लिए, पाँच दिन के लिए स्टीरॉयड गोली दे देगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब निशान, जब एक बार ये परेशानी ठीक हो जाती है तो पीछे निशान छोड़ सकता है, और निशान जो है ये काला निशान हो सकता है या फिर सफ़ेद निशान हो सकता है। तो ये दोनों जो निशान होते हैं साधारण कंडीशन में अपने आप बिना किसी इलाज के थोड़े दिनों में ठीक हो जाते हैं। तो जो भी निशान छूटा भी है तो उससे भी कोई चिंता करने की बात नहीं है, वो निशान खुद ब खुद अपने आप थोड़े दिनों में, सात दिन, पंद्रह दिन या अधिकतम महीना भर में वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगा। तो ओवरऑल लास्ट लाइन के तौर पर यह है कि बहुत सिंपल बीमारी है, कुछ साधारण मेजर्स को अपना करके इस बीमारी से बच सकते हैं। हो भी जाए तो भी कोई घबराने वाली बात नहीं है, कुछ सिंपल तरीकों से इसको जल्द से जल्द ठीक किया जा सकता है। Thank you.